हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम समांतर रेखाओं के बारे में पढ़ेंगे और इसको समझेंगे। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने ये दो समांतर रेखा है। देखिए फ्रेंड्स, समांतर रेखा का मतलब होता है कि इन दोनों रेखाओं को हम अनंत तक भी बढ़ाएं तो ये एक दूसरे को कहीं पे भी प्रतिच्छेदित न करें, तो उन रेखाओं को हम समांतर रेखा कहते हैं। फ्रेंड्स, इसका हम नाम दे देते हैं, जैसे यहाँ पे ले लेते हैं यल और यहाँ पे ले लेते हैं यम, यानी कि यल और यम दो समांतर रेखा है। यल और यम दो समांतर रेखा है, एक इसको एक तिर्यक रेखा काट रही है, ऐसे एक तिर्यक रेखा है, इसका नाम हम टी दे देते हैं, ठीक है। यानी कि यल और यम समांतर रेखा है, इसको एक तिर्यक रेखा काट रही है। फ्रेंड्स, जब दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काटती है तो उसमें कौन कौन से प्रगुण समान होते हैं उसको यहाँ पे हम देखेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका हम नाम लेते हैं, जैसे यहाँ पे ले लीजिए एक, यहाँ पे दो कोण है, यहाँ पे तीन, यहाँ पे चार और यहाँ पे पाँच, यहाँ पे छः, सात और आठ, इस तरह नाम ले लिए। फ्रेंड्स देखिए, अब यहाँ पे देखेंगे शीर्षाभिमुख कोण। अभी समझाएंगे फ्रेंड्स शीर्षाभिमुख कोण होता क्या है। शीर्षाभिमुख कोण और बहुत ज़्यादा सिंपल तरीका से सीखेंगे फ्रेंड्स। देखिए शीर्षाभिमुख कोण का मतलब होता है आमने सामने का कोण। जैसे एक के सामने कोण कौन सा है फ्रेंड्स आपके, दो है। तीन के सामने कौन सा है, चार है। पाँच के सामने कौन सा कोण है, सात है। छः के सामने कोण कौन सा है, आठ। यानी कि शीर्षाभिमुख कोण का मतलब होता है आमने सामने का कोण। फ्रेंड्स देखिए शीर्षाभिमुख कोण जैसे एक है तो एक के सामने कौन सा है, दो, यानी कि कोण एक बराबर कोण दो होगा, ठीक है। यानी कि एक क्या होगा, दो के बराबर होगा। तीन क्या है, चार के बराबर, इसलिए कि तीन बराबर कोण चार, ये आपस में बराबर होंगे, ठीक है। जैसे पाँच है सात के बराबर होगा, कोण पाँच किसके बराबर होगा, देखिए इस, इसके सामने कौन सा कोण है, सात, तो सात के बराबर होगा। और इसके बाद छः को देखिए आठ के बराबर, यहाँ पे लिखेंगे कोण छः बराबर कोण आठ। तो देखिए फ्रेंड्स, जब दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काटती है तो शीर्षाभिमुख कोण आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। यानी कि देखिए एक दो के बराबर होगा, तीन चार के बराबर होगा, पाँच सात के बराबर, छः आठ के बराबर। यानी कहने का मतलब ये होता है फ्रेंड्स, बराबर का मतलब कि जैसे यहाँ पे हम तीस अंश ले लिए, यानी कोण एक का मान तीस है तो दो का मान भी तीस अंश ही होगा, ठीक है। इसका मतलब ये होता है। ये हो गया आपका शीर्षाभिमुख कोण। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं संगत कोण क्या होता है। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा इसको देखिए, यहाँ पे लिखते हैं संगत कोण।
संगत कोण। अब देखिए फ्रेंड्स, संगत कोण का मतलब होता है कि जिसकी दिशा एक ही हो। बस याद करने का तरीका देखिए फ्रेंड्स बता रहे हैं। जैसे कोण दो, फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे कोण एक है, इसका मुंह किधर है, इधर है, ठीक है। और देखिए पाँच का मुंह इधर है, देखिए एक का मुंह इधर, देखिए ऐसे देखेंगे तो समझ में आ जाएगा, एक का मुंह इधर है, इसका मुंह इधर है, तो एक दूसरे के संगत यानी कि इधर, माने जिसकी दोनों कोण की दिशा एक ही साइड हो तो संगत हो गया, यानी कि कोण एक कोण पाँच के बराबर होगा। कोण एक किसके बराबर होगा फ्रेंड्स, कोण पाँच के बराबर होगा। फिर इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, जैसे तीन का मुंह किधर है, ऐसे है, तो छः का मुंह भी ऐसे है, यानी कि एक दूसरे के साइड है, मतलब कि तीन किसके बराबर होगा, छः के बराबर होगा। इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स, अब देखिए दो, दो का मुंह किधर ऐसे है और यहाँ पे सात का मुंह ऐसे है। अब हम याद करने का तरीका बता रहे हैं फ्रेंड्स, जिससे आपको सिंपल तरीका से याद हो जाए। जैसे दो इधर है, सात इधर, तो यहाँ दो बराबर कितना लिखेंगे, कोण सात है, यानी कि दो सात के बराबर है। इसी प्रकार देखिए चार का मुंह किधर है, ऐसे है, और यहाँ पे आठ का मुंह इधर है, यानी कि चार आठ के बराबर होगा, कोण चार कोण आठ के बराबर होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए ये आपस में संगत कोण आपस में बराबर होते हैं। कोण बराबर होने का मतलब जैसे यहाँ पे पचास अंश लेंगे तो ये आठ का मान भी पचास ही अंश होगा। इसका मतलब ये है जब इस पे आप सवाल लगाएंगे तो सिंपल तरीका से लगा लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हुआ आपका शीशाभिमुख कोण, यहाँ पे हुआ संगत कोण। अब आते हैं एकांतर कोण, यहाँ पे लिखेंगे एकांतर कोण। देखिए फ्रेंड्स, ये नाम से ही पता चल रहा है एकांतर का मतलब है एक दूसरे के अंतर पे होगा। कहने का मतलब जैसे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे चार, ठीक है, चार का मुंह आपको किधर है, देखिए ऐसे देखेंगे तो चार का मुंह ऐसे है। अब इसके अंतर पे कौन सा है, देखिए चार का मुंह इधर है तो इसका मतलब इसका कोण किधर है, ऐसे एक दूसरे पे अंतर पे देखिए, ये देखिए चार और छः का मुंह देखिए इधर इसका है, इसका मुंह इधर है, यानी कि एक दूसरे के अंतर पे है, तो चार छः के बराबर होगा। तो यहाँ पे लिखेंगे कोण चार बराबर कोण, कोण चार बराबर कोण छः, तो ये आपस में बराबर होंगे। ठीक है, इसी प्रकार देखिए फ्रेंड्स, दो का मुंह किधर है, ऐसे है, लेकिन इसके विपरीत में देखिए जैसे ये इधर है और इसका मुंह किधर है, ऐसे है, यानी कि इसका मुंह इधर है और इसका मुंह इधर, एक दूसरे के अंतर पे है, तो दो और पाँच क्या होगा आपस में बराबर, कोण दो बराबर कोण पाँच होगा, यानी कि दो पाँच के बराबर होगा। तो एकांतर कोण आपस में क्या होते हैं फ्रेंड्स, बराबर होते हैं। इसी प्रकार आप समझिए फ्रेंड्स, इसके अंतःकोण यानी कि जैसे ये दो समांतर रेखा है, एक तिर्यक रेखा इसको काट रही है, तो इसके अंदर जो कोण बन रहा है, जैसे दो बना, छः बना, चार बना, पाँच बना, तो इसके अंतःकोणों का योग माने कि एक ही साइड होना चाहिए। जैसे दो है, छः है, तो इसके अंतःकोणों का योग कितना होगा फ्रेंड्स, तो देखिए इसको भी आप याद रखिएगा जो आपके सवाल में प्रयोग होगा। जैसे दो छः के बराबर है, सॉरी दोस्तों दो छः के बराबर नहीं है, दो और छः यानी कोण दो धन कोण छः, ये याद रखिएगा, कोण दो धन कोण छः का मान हमेशा कितना हो जाएगा? 180 अंश, यानी कि इसको कह सकते हैं अंतः कोण। अंतः कोण, अंतः कोणों का योग कितना होगा फ्रेंड्स, यानी दो और छः का मान कितना होगा? 180 अंश होगा। इसी प्रकार चार पाँच है, यानी कि कोण चार धन कोण पाँच, कोण पाँच, इसका योग कितना होगा फ्रेंड्स, इसका भी योग 180 अंश होगा, यानी कि अंतः कोणों का योग कितना होगा फ्रेंड्स, 180 अंश। तो फ्रेंड्स इतना यदि आप समांतर रेखाओं के बारे में जान रहे हैं तो आप समांतर रेखा से संबंधित यदि आपको सवाल मिलता है तो आप सिंपल तरीका से उस सवाल को लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।